Friends, myself Dr. Sachin Goswami welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English classes. जैसा कि आप जानते ही हैं कि BA LLB के सभी सेम्स को लेकर जहां पर भी इंग्लिश आती है तो उनके लिए मैंने एक सीरीज़ चला रखी है जिसमें मैं BA LLB English के most of the topics cover करा रहा हूं। और आज मैं बात कर रहा हूं BA LLB second same की। FORMAL LETTER ये एक ऐसा टॉपिक है जो हमारा रह गया था केवल कराने से, बाकी सभी टॉपिक्स मैं आपके अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से कवर करा चुका हूं, जो कि BA LLB second same के नाम से प्लेलिस्ट है। आप उस प्लेलिस्ट पे जाइए, सभी टॉपिक्स चेक कीजिए, चाहे वो वोकैब के पार्ट हो, चाहे आपका जो कोई व-, जो वर्क लगा हुआ है, कोई फिक्शन है तो उससे रिलेटेड हो, कोई ड्रामा है तो जो भी आपके कोर्स में है सेकंड और फोर्थ सेम में वो सभी इसमें प्रोवाइडेड है। तो सब कुछ मैं आपको करा चुका हूं। तो अब मैं बात करता हूं FORMAL LETTER की। आज इससे पहले मैंने आपको रिपोर्ट राइटिंग, प्रेसी राइटिंग और आपके इनफॉर्मल लेटर्स वो भी बता दिए थे। FORMAL LETTER, जैसा कि मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि लेटर को रटना नहीं है, बनाना सीखना है। इतना करना है, बनाना सीखना है। और बनाना कैसे सीखना है ये मैं आपको समझाने वाला हूं आज FORMAL LETTER WRITING में। सो स्टार्ट करते हैं FORMAL LETTER। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि FORMAL LETTER होते क्या हैं, किसको हम FORMAL LETTER कहते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था, इनफॉर्मल लेटर्स जो होते हैं वो लेटर्स होते हैं रिलेटिव्स को लेटर्स, फ्रेंड्स को लेटर्स, अपने किसी नियर डियर को letter. But on the other hands formal letters are considered as official letters. In letters को ऑफिशियल लेटर्स भी कहा जाता है, जिनको हम व्यवहारिक पत्र भी बोलते हैं, जो FORMAL LETTERS होते हैं। अब FORMAL LETTERS में कैटेगरीज की बात करें तो साथियों, letter to editor, purchase and sale letter, complaint letter, ये इसके पार्ट्स आते हैं फॉर्मेट ऑफ। अब बात कर लेते हैं फॉर्मेट की, FORMAL LETTERS की। जो हमने बात करी FORMAL LETTERS कौन कौन से होते हैं, एडिटर को लिखे जाने वाले, परचेज एंड सेल्स वाले और कंप्लेंट वाले। और फॉर्मेट क्या होता है FORMAL LETTERS का, ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जब भी आप फॉर्मेट, अ, लेटर्स लिखते हैं so first of all there must be mentioned sender's address. सबसे पहले क्या होना चाहिए, सेंडर्स एड्रेस होना चाहिए। अगर जो आप लेटर टू एडिटर लिख रहे हैं तो इसको मतलब कोई ऐसा एसेंशियल नहीं कि आप सेंडर्स एड्रेस लिखें उसमें स्टार्टिंग में। लिखना चाहे लिख सकते हैं, दोनों तरीके सही हैं एडिटर वाले में, बाकी सभी में तो लिखना ही है। तो सेंडर्स एड्रेस, सेंडर्स एड्रेस के बाद में आपको देना है वन लाइन स्पेस। ये जो एक लाइन का स्पेस है ये आप देंगे। इसके बाद आपको डेट मेंशन करनी है और उसके बाद रिसीवर्स एड्रेस, मतलब जिसको आप भेज रहे हैं लेटर उसका एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। अगर लेटर में मेंशन है सेंडर्स और रिसीवर्स एड्रेस तो आप एज it is mention करें, अदरवाइज आप अपने अकॉर्डिंगली उसको लिखें।
अब इसके बाद क्या होगा, सब्जेक्ट आप मेंशन करेंगे रिसीवर्स एड्रेस के बाद में, फिर सैल्यूटेशन के बाद में। दोनों तरीके सही हैं। अब कुछ स्टूडेंट्स ये कहेंगे सर हमने तो जो सब्जेक्ट वो सैल्यूटेशन के बाद में देखा है, बाद वाला भी सही है और पहले वाला भी सही है, दोनों ही तरीके सही हैं। ये आपकी चॉइस है कि आप कैसे लिखना चाहते हैं। तो रिसीवर्स एड्रेस, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर सैल्यूटेशन में डियर सर मैम ये मेंशन किया जाएगा और उसके बाद हम करेंगे starting lines regarding the main issue of the letter, जो उसमें जिस चीज़ को लेकर ज़्यादा कंसर्न है तो उसके बारे में हमें स्टार्टिंग में बताना होता है। फॉर एग्जांपल आप किसी प्रॉब्लम को बता रहे हैं तो आप कहेंगे I would like to draw your kind attention towards the problem of this one and that one. जो भी आपको बताना है वो भी मैं आपको क्लूज बताऊंगा कि किस तरह से आपको लिखना है। फिर आप body of the letter, it means the main content of the letter, जो मेन पार्ट है लेटर का वो लिखा जाना होता है। उसके बाद आती हैं कंक्लूडिंग लाइंस, जो लास्ट की लाइंस होती हैं, निष्कर्ष वाली लाइन होती हैं। तो कुल मिलाकर तीन पार्ट में ये बट गया, initial lines, body of the letters and concluding lines. इस तरह से आप इसका जो एक फॉर्मेट है वो तैयार करते हैं। उसके बाद थैंकिंग you कर देते हैं और थैंकिंग you के बाद में साथियों या तो आप लिखते हैं योर्स फेथफुली या फिर आप लिखते हैं योर्स ट्रूली। इसमें ये नहीं लिखा जाता कि योर्स डियर नियर वन या फिर योर्स फ्रेंड या फिर योर्स रिलेटिव, चाहे भले ही आपके रिलेटिव हों वो जिससे आप बिजनेस कर रहे हैं, बट उसमें आप मेंशन नहीं करेंगे योर्स ट्रूली और योर्स फेथफुली, इस तरह से मेंशन करना होता है। तो ये फॉर्मेट होता है इसका FORMAL LETTER का। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। इसमें first of all there must be mention sender's address and after that there must be given a space of one line and later date and after that receiver's address and then subject, what is the subject of the particular letter, and after the subject you just have to write salutation. Salutation means dear sir, dear ma'am, like this, a greeting, a kind of greeting it is. And then initial lines, then body of the letter, later concluding lines, and at, at last thanking you, yours faithfully or truly, और mention the name and signature. तो इस तरह से ये आपका फॉर्मेट बनता है। अब फॉर्मेट के बाद हम बात कर लेते हैं हेल्पफुल लाइंस की, कि जो लाइंस हेल्पफुल हैं फॉर्म, इस FORMAL LETTER लिखने के लिए। Through the column of your esteemed news daily prestigious newspaper, I would like to draw the kind attention towards the problem of. Suppose आप एक लेटर लिख रहे हैं लेटर टू एडिटर को, तो वहाँ पर आप कोई प्रॉब्लम के बारे में बता रहे हैं तो आप क्या कहेंगे कि through the column of your esteemed daily, या तो एस्टीम्ड डेली लिखें या फिर प्रेस्टीजियस न्यूज़पेपर, कि तुम्हारे जो एक फेमस न्यूज़पेपर के माध्यम से I would like to draw the kind attention, मैं ध्यान खींचना चाहूँगा टूवर्ड्स the problem of, किसकी समस्या को, जो भी समस्या आप अवगत करा रहे हैं उस समस्या के बारे में।
of dead dash. It means you just have to mention two three lines और वन और two lines regarding the problem. जो प्रॉब्लम है उससे रिगार्डिंग इनिशियल लाइंस में बताना होता है। फिर उसके बाद आप जब बॉडी स्टार्ट करेंगे, इट is sad that, ये जानकर बड़े दुख की बात है। क्या दुख की बात है वो आपको एक लाइन में बता देना है, दो लाइन में बता देना है, वो आप देखते हैं कि किस तरह से आप उसको बढ़ाते हैं। कॉन्सिक्वेंटली मतलब परिणाम स्वरूप, परिणाम स्वरूप क्या हो रहा है वो आप मेंशन कर दीजिए। I therefore suggest, फिर जो आप सजेस्ट करते हैं अपना सजेशन वो इस तरह से I therefore suggest लेकर आप मेंशन कर दीजिए। और फिर उसके बाद लास्ट में जब आप कंक्लूडिंग लाइंस देंगे तो वहां पर क्या आ जाएगा, I hope that a little space will be given to this news in your prestigious newspaper. मुझे उम्मीद है कि छोटा सा स्थान मेरे समाचार को आपके प्रेस्टिजियस न्यूज़पेपर में जरूर मिलेगा। And I am sure that, और इस बात के लिए मैं बिल्कुल निश्चिंत हूं, that this will wake up the concerned authority from a deep sleep. जो कंसर्न्ड अथॉरिटीज़ हैं जो इससे मतलब इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती हैं, वो गवर्नमेंट हो सकती हैं, ऑफिशियल बॉडीज हो सकती हैं, तो वो अपनी गहरी नींद से जाग जाएंगी इस समाचार को सुनने के बाद में। And they will take suitable action against it and this problem will be solve out. और वो इसके खिलाफ एक एक्शन लेंगे और ये जो समस्या है हमारी दूर हो जाएगी। इस तरह से आप ये कंक्लूडिंग लाइंस में पूरा लिख सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो वो उसमें चल जाएगा, ये सभी प्रॉब्लम्स में चलेगा। तो आप इस तरह से इसको कंक्लूडिंग लाइंस में लिखिए, ये आपका इनिशियल लाइंस में लिखिए, और ये जो बीच की मैंने आपको बताया ये बीच की लाइंस में आपको हिंट दिए हैं, लाइंस को आपको थोड़ा-थोड़ा अपने आप उसको डेवलप करना है, बढ़ाना है। I hope कि ये लाइंस आपको समझ में आई होंगी। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर हम ये मेंशन कर सकते हैं, सपोज करो आप कंप्लेंट लेटर लिख रहे हैं या फिर कोई और इस तरह का सेल परचेज का लेटर है, तो वहां पर आप ये कह सकते हैं through this letter I want to draw your kind attention towards. तुम इस लेटर के माध्यम से मैं तुम्हारा ध्यान खींचना चाहूँगा किस तरफ। हो सकता है कुछ डिफेक्ट माल आ गया हो उस तरफ, हो सकता है आपकी, आपको बुक्स मंगवानी हो उस तरफ, तो कुछ भी चीज़ हो सकती है उसके रिगार्डिंग आप करेंगे। हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हो, हो सकता है वाटर सप्लाई प्रॉब्लम हो, तो वो आप मेंशन यहाँ पर कर देंगे। I wish to state that, फिर आप अपनी बात बताने के लिए कहेंगे I wish to state that, it means मैं आपको बताना चाहता हूँ। I feel sad to know, और मुझे जानकर बड़ा दुख हुआ जो भी चीज़ हुई, या फिर I feel sad to inform you, मुझे तुम्हें बताते हुए बड़ा दुख है, वो आप as per the situation you just have to mention it. इसके बाद I am very upset और डिसअपॉइंटेड टू नो that, मुझे जानकर या फिर मुझे इस चीज़ को देखकर बड़ी निराशा हुई, ठीक है ना। नो और सी भी आप लिख सकते हैं, कोई भी चीज़ आपने देखी निराशा हुई आपको, तो वहाँ पर आप इस तरह से मेंशन करेंगे। फिर उसके बाद through this letter I am expressing my deep regret, anxiety, concern at, whether use deep regret और एंजाइटी और कंसर्न, इनमें से एक यूज कीजिए। इस लेटर के माध्यम से मैं अपनी चिंता, को व्यक्त कर रहा हूँ, या फिर मैं पश्चात, एक तरह से मुझे रिग्रेट है, इस चीज़ का पछतावा है। किस चीज़ का पछतावा है वो कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, उससे रिगार्डिंग हो सकता है, तो वो आप एज पर द सिचुएशन उसको यूज़ करें। उसके बाद I hope that my complaint will be attended at the earliest, मुझे उम्मीद है कि मेरी जो कंप्लेंट है ये बहुत जल्दी ही सुनवाई होगी इसकी। I would be quite, it would be quite good for healthy business terms, business के रिगार्डिंग कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छा होगा हमारे बिजनेस टर्म्स के लिए। तो इस तरह से आपको ये चीज़ करनी होगी। तो दोस्तों ये थे, ये था फॉर्मल लेटर्स का फॉर्मेट, और इसके अलावा हेल्पफुल लाइंस जो आपको बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं LETTER WRITING में। अब आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, केवल कुछ लाइंस बनानी है और बाकी लाइंस मैंने आपको प्रोवाइड कर दी हैं। तो इस तरह से आपको FORMAL LETTER जो है करना बहुत आसान हो जाता है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और या फिर मेरी अन्य वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और सबसे बड़ी बात मैं ये कह रहा हूँ कि जो आपके साथी BA.LL.B में पढ़ रहे हैं तो उनको भी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और प्लेलिस्ट है मेरी BA.LL.B सेकंड सेम और फोर्थ सेम के नाम से, आप उन पर विजिट कीजिए, सारी वीडियोस अपनी देखिए, पूरा कोर्स वहां पर कवर कराया हुआ है। तो अपने जो कॉलेज का ग्रुप होता है उसमें भी इस वीडियोस को इनको शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इसका फ़ायदा उठा सकें। Thank you very much.